हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर आप यूनाइटेड नेशंस के हिसाब से जेनोसाइड वर्ड को डिस्क्राइब करना चाहें तो वो कुछ इस तरीके से डिस्क्राइब होता है कि अगर आप किसी भी रेस या किसी भी रिलीजियस कम्युनिटी के लोगों को टारगेटेड तरीके से कंप्लीटली या पार्शियली मारते हैं तो वो जेनोसाइड के कैटेगरी में आता है। एग्जैक्टली हम कह सकते हैं कि बेंजामिन नेतन्याहू आज के डेट में गजा में जेनोसाइड ही कर रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये यूनाइटेड नेशंस के अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस ने कहा है और आज भी कह रहे हैं। रफा गजा में वो एरिया पड़ता है जिसके बाद इजिप्ट का बॉर्डर शुरू हो जाता है। तो कहने का मतलब है कि गजा में अब कोई ऐसा जगह नहीं रह गया है जहां पे वहां के लोग अपने आप को बचा सके या छुपा सके। उसके बावजूद इजरायली डिफेंस फोर्सेस के द्वारा वहां पे बॉम्बिंग किया जा रहा है और कहने की जरूरत नहीं है कि जो मैक्सिमम कैजुअलिटीज है वो बच्चे और औरतों को हो रहा। सी एन एन ने कुछ गजा के लोगों को इंटरव्यू किया जहां पे उनका कहना था कि death is more dignified than this. कहने का मतलब है जिस हिसाब से सफरिंग हो रखा है गजा में, उससे कहीं ज्यादा अच्छा सुनहरा मौत होता है। सो, अगर मैं आप लोगों को मैप में रफा दिखाऊं तो ये कुछ इस तरीके से दिखता है। अगर मैं इसको ज्यादा जूम इन करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से इजिप्ट का बॉर्डर शुरू हो जाता है और इसके बाद यहाँ से पीछे भागने का कोई जगह नहीं है, एक साइड समुद्र पड़ जाता है। तो कहने का मतलब है कि आप किसी भी रूम में आपको इतना ज्यादा पुश कर दिया गया है कि आपके पीछे अब दीवार ही रह जाता है। तो कहने का मतलब है कि अब इस तरीके से बॉम्बिंग किया जा रहा है जहां पे पता है कि हमास के नाम पे गजा में जो कॉमन सिविलियंस है, बच्चे हैं, उनको टारगेट किया जा रहा है और बहुत हद तक हम ये कह सकते हैं कि जो जनरेशन है गजा का उसे खत्म किया जा रहा है। और अगेन मैं याद दिला दूं, ये मेरे शब्द नहीं है, बहुत सारे ऐसे सिविलियंस खुद इसराइल के ही हैं जो इस चीज को मान रहे हैं कि जिस तरीके से बेंजामिन नेतन्याहू गजा में अब अटैक कर रहे हैं, इसका जो परिणाम है वो बहुत ही बुरा होने वाला है, जिसके कारण जो कॉमन सिविलियंस है यानी कि जो कॉमन ज्यूइश है उनको भी भुगतना पड़ेगा और मे बी काफी बुरा भुगतना पड़ेगा। ये सात मई का पिक्चर पोस्ट किया गया था इसराइल डिफेंस फोर्सेस के द्वारा, जहां पे उनका ये क्लेम है कि वो रफा में बहुत ही प्रिसाइज तरीके से काउंटर टेररिज्म को अंजाम दे रहे हैं। लेकिन ये मान पाना बेहद मुश्किल है कि जिस एरिया में इतने ज्यादा लोग रह रहे हैं वहां पे आप एग्जैक्टली आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि कौन हमास का है और कौन हमास का नहीं है। अगर वहां पे कोई टेररिस्ट रह भी रहा तो वो इतना बेवकूफ नहीं है कि वो अपने बॉडी में कोई ऐसा साइन को कैरी करेगा जिससे ये मालूम पड़ सके कि वो हमास का टेररिस्ट है या मेंबर है। वहीं अगर बात किया जाए तो लगभग ये बाईस घंटे पुराना आर्टिकल है सी एन एन का, जहां पे आप साफ देख सकते हैं कि at least twenty seven people have been killed in Rafah, जिसमें से कि छह औरतें हैं और नौ बच्चे हैं। सो इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि जिस तरीके से हमास ने सात अक्टूबर को अटैक किया था वो तरीका गलत था, जिसको लेके ऑफिशियली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी काफी क्रिटिसाइज किया। लेकिन बारह सौ लोगों का जान का बदला आप लगभग चालीस हजार लोगों को मार के लेंगे और उसके बाद जिस तरीके से गजा को पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया गया है उसे दोबारा रिबिल्ड होने में कम से कम पचास साल का वक्त लग जाएगा। और उससे भी कहीं बड़ी बात है कि वहां पे पूरा जनरेशन ही खत्म हो जाएंगे। तो कहने का मतलब है कि जिस तरीके से एडोल्फ हिटलर का हॉलोकॉस्ट को याद किया जाता है, अगर आप उस सिचुएशन को अभी अगर आप कंपेयर करेंगे तो शायद ही कोई डिफरेंस आपको समझ में आएगा। वहां भी टारगेटेड तरीके से लोगों को मारा गया था और यहाँ भी बेंजामिन नेतन्याहू के द्वारा टारगेटेड तरीके से लोगों को मारा जा रहा, खास करके बेकसूर लोगों को। वहीं अगर हम यूनाइटेड नेशंस की माने तो अभी इस वक्त रफा में लगभग चौदह लाख लोग वहां पे रह रहे हैं, जो कि सात अक्टूबर के पहले सिर्फ और सिर्फ तीन लाख लोग वहां पे रह रहे थे। तो कहने का मतलब है कि अगर अचानक से इतने छोटे एरिया में इतने लोग पहुंच जाएंगे तो नॉर्मल जो बेसिक चीज भी होता है वो भी किसी को नहीं मिलेगा। और उसके बाद अगर सिचुएशन वॉर वाला हो और किसी भी तरीके से अगर उस एरिया में ह्यूमैनिटेरियन एड ना पहुंचे तो ये सोच पाना भी काफी डिस्टर्बिंग है कि वहां के जो लोग हैं उनका क्या हाल हुआ होगा। अगर आप इस मैप को अच्छे से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये इजिप्ट का बॉर्डर है, जो कि किसी भी तरीके से इजिप्ट ये अलाउ नहीं करेगा कि रफा के लोग उसके देश में घुसे। और उसके बाद इस तरफ आपका समुद्र पड़ जाता है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं इनके पास भागने का कोई रास्ता ही नहीं बच जाता है। वहीं पे एसोसिएट प्रेस के द्वारा एक यूनाइटेड नेशन के टॉप ऑफिशियल का इंटरव्यू लिया गया, जहां पे वो एग्जैक्ट वर्ड यूज करते हैं कि फुल ब्लोन फैमिन। कहने का मतलब है कि एक कंप्लीट तरीके से भुखमरी का सिचुएशन है। तो एक तो होता है कि आप किसी भी लोगों को या ग्रुप ऑफ लोगों को आप डायरेक्टली मारते हैं, और उसके बाद होता है कि जो सिचुएशन उसके बाद अकर होता है उसके कारण भी काफी लोग मारे जाते हैं, यानी कि वॉर के बाद भी काफी लोग मारे जाते हैं क्योंकि सप्लाई चेन डिसरप्ट हो जाता है, समय पे लोगों को खाना नहीं मिलता है, मेडिसिन नहीं मिलता है। वहीं पे अगर यू एस के डिफेंस चीफ की माने तो जो वेपन्स इसराइल को मिल रहे थे यू एस के द्वारा उस पर होल्ड लगा दिया गया है। कहने का मतलब है कि ऑलरेडी चालीस हजार से भी लोग अधिक मारे जा चुके हैं और पॉसिबिलिटी इससे भी ज्यादा है कि इससे भी अधिक लोग मारे गए होंगे। पूरा का पूरा एक एरिया का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया है और तब जाके यू एस ये कह रहा है कि वो वेपन्स का जो डिलीवरी है उसे हॉल्ट पे डाल दिया है। वहीं पे अगर कहा जाए तो हमास ने इसराइल का पीस डील को मान लिया था, जिसको कि इजिप्ट और कतर ने फैसिलिटेट किया था, लेकिन इसराइल के द्वारा ये कहना था कि जो इसराइल का जो डिमांड रखा गया था हमास के सामने उस डिमांड को फुलफिल नहीं किया गया था। और इसके अलावा भी बहुत सारे लोग जो बेंजामिन नेतन्याहू के क्लोज रह चुके हैं उनका ये मानना है कि बेंजामिन नेतन्याहू किसी भी तरीके से पीस डील को करना ही नहीं चाहते हैं और उनका ऑब्सेशन है कि वो रफा को भी कंप्लीट तरीके से जमीन में मिला दें। और इसी बीच बहुत सारे लोगों का ऐसा भी शक है कि हो सके जिस तरीके से वेस्ट बैंक में ज्यूइश को सेटल किया गया है उस तरीके से मे बी गजा में भी सेटल किया जाए। जो भी हो, लेकिन जिस तरीके से सिचुएशन हो रखा है रफा में या इनफैक्ट पूरे के पूरे गजा में, ये कहीं से भी एज एन ह्यूमन बीइंग आप इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे जो यू एस का ब्रूटैलिटी है या उनका जो एक बहुत ही ब्रूटल माइंडसेट है वो भी समझ में आता है। और ये सिर्फ गजा या पैलेस्टीन तक ही सीमित उनका माइंडसेट नहीं होगा, बल्कि ये माइंडसेट हर उस एरिया में सीमित होगा या हर उस एरिया तक जा सकता है जिस एरिया का यू एस ए से अच्छा कनेक्शन ना हो। और उसके बाद जिस टारगेटेड तरीके से इनोसेंट लोगों को मारा जा रहा, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ पैलेस्टीन के लिए भी काफ़ी बुरा है और इन फ्यूचर ये हो सकता है कि इसराइल एज एन कंट्री उनको भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिटेलिएशन देखना पड़े। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.